दोस्तों, अगर आप भी hardik Pandya को एक शानदार ऑलराउंडर मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। कैसे इंग्लैंड के खिलाफ खेले गए रोंगटे खड़े कर देने वाले पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में hardik Pandya ने अपने ऑलराउंड प्रदर्शन से किया कमाल, रचा इतिहास और लिया इंग्लैंड की टीम से पिछले टेस्ट मुकाबले की हार का बदला। जी हां, hardik Pandya के इस प्रदर्शन ने क्रिकेट जगत में तहलका मचाकर रख दिया है। क्रिकेट के बड़े बड़े दिग्गज भी इनकी तारीफ कर रहे हैं, तो वहीं इनकी पुरानी आईपीएल टीम यानी कि मुंबई इंडियंस की मालकिन Nita Ambani ने इनके बारे में कुछ ऐसा कह दिया जिसे सुनकर आप सभी के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आखिरकार Nita Ambani ने hardik Pandya को लेकर ऐसा किया क्या बड़ा खुलासा, ये सब जानने के लिए आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वैसे उससे पहले आप hardik Pandya और मोइन अली में से किसको बेहतर ऑलराउंडर मानते हैं, इसका जवाब हमें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इस मुकाबले में भारतीय टीम ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया था। भारतीय टीम को एक अच्छी शुरुआत तो मिल चुकी थी, लेकिन फिर भी भारतीय टीम ने 8.4 ओवर में नवासी रन पर तीन विकेट खो दिए थे। तब ऐसा लग रहा था कि भारतीय टीम बड़ी मुसीबत में फंसने वाली है, लेकिन नंबर पांच पर बल्लेबाजी करने के लिए आए hardik Pandya ने एकदम से इस मुकाबले के सारे समीकरण बदल दिए। इस मुकाबले में hardik Pandya ने मात्र इकतीस गेंदों में इक्यावन रनों की विस्फोटक और अर्धशतकीय पारी खेली। उन्होंने अपनी इस पारी में छह शानदार चौके और एक छक्का भी लगाया। इनकी खतरनाक बल्लेबाजी की बदौलत भारतीय टीम ने बीस ओवर में आठ विकेट के नुकसान पर एक सौ अट्ठावन रन बना लिए थे और इंग्लैंड की टीम को एक सौ निन्यानवे रनों का पहाड़ जैसा लक्ष्य दिया। बल्लेबाजी के अलावा hardik Pandya ने गेंदबाजी में भी अपना दमखम दिखाया। बता दें, चौथा ओवर डालने के लिए आए hardik Pandya ने पहले तो अपने ओवर की दूसरी गेंद पर खतरनाक दिख रहे डेविड मलान को क्लीन बोल्ड कर दिया और इसके बाद इन्होंने इंग्लैंड की टीम के सबसे खतरनाक बल्लेबाज लियम लिविंगस्टन को गोल्डन डक पर dinesh karthik के हाथों कैच आउट कराकर भारतीय टीम को बहुत बड़ा तोहफा दिया। इस प्रकार से इन्होंने इंग्लैंड की टीम के दो बड़े बल्लेबाजों को एक ही ओवर में आउट कर इतिहास रच दिया और इंग्लैंड की टीम की कमर तोड़ दी थी। इसके बाद उन्होंने इंग्लैंड की टीम के दो और बल्लेबाजों को आउट किया। hardik Pandya ने इस मुकाबले में चार ओवर में सिर्फ तैंतीस रन देकर चार बड़े बल्लेबाजों को पवेलियन का रास्ता दिखाया। hardik Pandya की खतरनाक प्रदर्शन के चलते इंग्लैंड की टीम सिर्फ एक सौ अड़तालीस रन ही बना पाई। इसका परिणाम यह हुआ कि भारतीय टीम को इस मुकाबले में पचास रन से शानदार जीत प्राप्त हुई। hardik Pandya के शानदार प्रदर्शन के बाद मुंबई इंडियंस की टीम की मालकिन नताशा ने इन पर बड़ा बयान जारी किया है। उन्होंने बताया कि hardik Pandya एक बेहद ही शानदार बल्लेबाज और गेंदबाज हैं, जिन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ इस मुकाबले में यह सिद्ध कर दिया कि वो भारतीय टीम के लिए क्या कुछ कर सकते हैं और वो आने वाले अगले सालों में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अपना दबदबा बनाने वाले हैं। hardik Pandya ने इंग्लैंड के खिलाफ अर्धशतक लगाकर और चार विकेट लेकर यह दिखा दिया है कि ऐसा आज तक कोई भी खिलाड़ी नहीं कर सका था, वो इन्होंने कर दिया है। hardik Pandya के इस प्रदर्शन को क्रिकेट जगत में सदियों सदियों तक याद रखा जाएगा। दोस्तों, ये था Nita Ambani का hardik Pandya पर बड़ा बयान। इनके इस बयान से तो ऐसा लगता है कि ये भी hardik Pandya की मुरीद हो चुकी हैं, तभी तो ये इनको सबसे अच्छा ऑलराउंडर बता रही हैं। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या hardik Pandya ये भारतीय क्रिकेट टीम में सबसे अच्छे ऑलराउंडर हैं? इस बारे में आपकी क्या राय है? अपनी राय नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दें। धन्यवाद।